Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो गाइस इसके पहले का अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ गाइस वीडियो जरूर कर देखिए, ठीक है। इसके पहले का वीडियो देखना जरूरी है। आप देखिएगा हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जो कभी जो सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आते हैं उन उन सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस अड़सठ साठ नंबर, मतलब इसमें अड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या दिया है कि प्राचीन भारत के विख्यात चिकित्सक धन्वंतरि ने अपना परामर्श किसके दरबार में दिया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में दिया था। इसका राइट आंसर चंद्रगुप्त द्वितीय लगाकर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा सिक्सटी नाइन क्वेश्चन क्या है कि किसके शासनकाल के दौरान अजंता की गुफाएं निर्मित की गई है? तो गुप्त काल, मतलब गुप्त के शासनकाल में अजंता की गुफाएं निर्मित की गई हैं। कहाँ पर? गुप्त काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा कि सत्तर नंबर क्वेश्चन, संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र बताइए। तो आरिंकेंडू क्या है? अरिम संगम काल में व्यापार का केंद्र बताएं तो क्या बताएंगे आप? अरिकामेडु। क्या नाम है? अरिकामेडु। संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र क्या, का क्या नाम है? अरिकामेडु। तो यहाँ पर नंबर इकहत्तर क्या दिया है? चोल राजा के राजेंद्र ने कौन सी पदवी धारण की? पंडित पंडित चोल की और मुंडी गोंड और गंगे गोंड। क्या है? गंगे गोंड, मतलब इन तीनों तीनों की पदवी धारण की थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना भूलिए, मतलब करना ना भूलिएगा। सभी जगह वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ये वीडियो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा क्या दिया है कि चोल अभिलेखों क्या है दिया है कि यहाँ पर दिया गया है गाइस, देखिए क्या दिया गया है कि चोल अभिलेखों में उल्लिखित भूमि की विभिन्न कोटियों के अनुसार किस जैन संस्थाओं को दान में दी गई थी? तो पल्ली चंदम। क्या नाम है? पल्ली चंदम। क्या नाम है? पल्ली चंदम में मतलब जैन स्थानों को दान की गई थी। नेक्स्ट क्या है कि किस चोल राजा ने लंका को पहले जीता था? तो राजराज ने रा, राजा राजराज ने प्रथम राजराज प्रथम ने जीता था। कौन जीता था? राजराज प्रथम ने चोल वंश के लंका को जीता था, चोल वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है गाइस, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा। तो क्या यहाँ पर क्या दिया है कि गाइस कि किस दिया क्या कि किस चोल ने लंका को पहले जीता? तो, तो राजराज ने प्रथम ने लंका को सबसे पहले जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उत्तरमेरुर शिलालेख के किसके प्रशासन में संबंधित जानकारी मिलती है? तो चोल वंश के जो राजा थे, मतलब चोल जो हैं उसमें शिलालेख, जो चोल वंश का शासक काल था उसमें शिलालेख का मतलब जानकारी मिलता है, शिलालेख से संबंधित जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि चोल चोल राजाओं का शासनकाल था तो तमिलनाडु पर था। कहाँ पर था? तमिलनाडु पर था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा दिया है कि राष्ट्रकूटों की प्रारंभिक राजधानी कहाँ से कौन थी? ठीक है, राष्ट्रकूटों की राजधानी कौन सी थी? तो एलोरा। एलोरा में कहाँ थी? एलोरा में राष्ट्रकूटों की प्रारंभिक राजधानी मतलब प्रथम बार प्रारंभिक राजधानी कह सकते हैं वहाँ पर थी। तो राइट आंसर एलोरा लगाकर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं गाइस, वीडियो में बने रहिए, वीडियो को सभी जगह शेयर कर दीजिए। तो गाइस नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन हमारा कि एलोरा के प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो राष्ट्रकूट शासक कृष्ण वन ने, मतलब राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट के राजा ओम, क्या नाम है? राष्ट्रकूट के राजा अमोघवर्ध, क्या नाम है? अमोघवर्ष ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो कविराज मार्ग पुस्तक लिखी थी। कौन सी पुस्तक लिखी थी? कविराज मार्ग पुस्तक लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि राष्ट्रकूटों का सर्वाधिक चिरस्थायी योगदान था कन्नन काव्य के तिवकम्बी, पंपा, कोना और रान्ना तथा कैलाश मंदिर था। क्या था योगदान? मतलब ये इन्होंने योगदान दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण कराया गया था? तो आप क्या लगाएंगे? पल्लव राजवंश के दौरान महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण कराया गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा, देखिए दिया है इक्यासी नंबर क्वेश्चन में दिया है हमारा कि पुलकेशिन द्वितीय किसका महानतम शासक का, मतलब पुलकेशिन द्वितीय किसका महानतम शासक था? तो वापाती क्या लिखा है, वातापी के चालुक्य का मतलब महानतम शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि रविकृति जो एक जैन थे और जिन्होंने एलोल प्रस्ति की रचना की थी, मतलब प्रस्ति की रचना की थी, को किसका संरक्षण प्राप्त था? तो पुलकेशिन द्वितीय का संरक्षण प्राप्त था, मतलब योगदान प्राप्त था, उनका साथ दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हमारा प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर स्थित है, कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में। कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर स्थित है। तो राइट आंसर राजस्थान लगा कर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि पुस्तक कथा सरित सागर किसने लिखी थी? तो सोमदेव ने लिखी थी। किसने लिखी थी? सोमदेव ने लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हर्षचरित के लेखक कौन थे? बाणभट्ट थे। कौन थे? बाणभट्ट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है हमारा कि खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने कराया? चंदेल राजपूत राजाओं ने खजुराहो मंदिर का निर्माण कराया। आप राइट आंसर चंदेल राजपूत राजाओं लेकर आएंगे। तो किस राजा प्रतिहार राजा ने प्रमाण की उपाधि ली थी? तो किस प्रतिहार राजा ने प्रमाण की उपाधि ली थी? तो मिहिर भोज ने प्रतिहार राजा के प्रमाण की उपाधि ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि प्रतिहार वंश का महानतम राजा कौन था? तो मिहिर भोज क्या था? मिहिर भोज प्रतिहार वंश का महानतम राजा था। कौन था? मिहिर भोज प्रतिहार वंश का महानतम राजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा कि उस चीनी यात्री का नाम क्या था जो हर्षवर्धन के दरबार में आया था? तो हेनसांग नाम था। क्या था? हेनसांग नाम था उस चीनी यात्री का जो राजा हर्षवर्धन के दरबार में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स नाम किसे प्रदान किया गया था? तो हेनसांग को प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स नामक प्रदान किया गया था, नाम प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या अगला कि हर्षवर्धन का समकालीन दक्षिण भारतीय शासक कौन था? जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर क्या होगा? पुलकेशिन द्वितीय होगा। क्या होगा? पुलकेशिन द्वितीय। हर्षवर्धन का समकालीन दक्षिण भारतीय शासक कौन था? पुलकेशिन द्वितीय था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि संस्कृत नाटक क्या है? संस्कृत नाटक नागानंद की रचना किस शासक द्वारा की गई थी? तो हर्षवर्धन द्वारा नागानंद की रचना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो बिहार में। कहाँ पर स्थित है? बिहार में नालंदा विश्वविद्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो मुहम्मद बिन बख्तियार था। क्या था? मुहम्मद बिन बख्तियार था, जिसने आक्रमण आक्रमण करके नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया, पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सांची का महान स्तूप क्या है? मध्य प्रदेश में। सांची का महान स्तूप है कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में सांची का महान स्तूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस, गीत गोविंद की रचयिता कौन थे? जयदेव थे। गीत गोविंद की रचयिता किसने की थी? जयदेव ने की थी। आप राइट आंसर जयदेव पर टिक करके आएंगे। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दिग्गा नाम की रानी ने दिग्गा नाम की रानी ने भारत में किस भाग पर 980 और 1003 ईस्वी तक शासन किया? तो कश्मीर में। कहाँ पर? कश्मीर में शासन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का नाम क्या बताइए। क्या नाम? मोहम्मद बिन कसीम नाम था। क्या था? सिंध विजय पर, मतलब सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले राजा का क्या नाम था? मोहम्मद बिन कसीम नाम था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा अगला क्वेश्चन कि अगर तराइन का, तराइन की दूसरी लड़ाई, मतलब तराइन का द्वितीय युद्ध पृथ्वीराज को किसने पराजित किया था? तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज को किसने पराजित किया था? मोहम्मद गौरी ने तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज को पराजित मतलब हरा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा कि भारत का प्रथम मुगल बादशाह कौन था? बाबर था। भारत का प्रथम मुगल बादशाह, मतलब यदि मुगल बादशाह की बात की प्रथम में तो बाबर का नाम पहले आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? तो गाइस हम आज हंड्रेड क्वेश्चन से मतलब पार कराएंगे क्वेश्चन। अगर इसके पहले का वीडियो नहीं देखा तो गाइस प्लीज़ वीडियो को जरूर देखिए। यदि आप गाइस अग्निपथ से रिलेटेड कोई टॉपिक के बारे में जानकारी चाहते हैं तो इसके पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया है अग्निपथ, लिंक वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आप वहां से अग्निपथ से रिलेटेड, अग्निवीर अग्निपथ जो इसमें चल रहा है उससे रिलेटेड जानकारी पा सकते हैं। तो गाइस हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, 101 नंबर क्वेश्चन नंबर दिया है कि किस लड़ाई में मोहम्मद गौरी के लिए दिल्ली क्षेत्र खोल दिया गया था। तो तराइन की दूसरी युद्ध जिस जो है उसमें मोहम्मद गौरी के लिए दिल्ली का क्षेत्र खोल दिया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि दिल्ली सुल्तान का शासक कब प्रारंभ हुआ। ठीक है, दिल्ली सुल्तान का शासक कब प्रारंभ हुआ? तो 1206 ईस्वी में दिल्ली का सुल्तान शासक प्रारंभ हुआ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए गाइस हमारा क्या दिया है कि, तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना भूल ना भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है कि अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? बनवाया था तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाया था। किसने बनाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कि किस शताब्दी में दिल्ली का कुतुब मीनार बनाया गया? तेरहवीं शताब्दी में दिल्ली का कुतुब मीनार बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हमारा गाइस, वीडियो में बने रहिए और वीडियो को सभी जगह शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ठीक है गाइस, सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब लाइक कमेंट करते हैं तो अलग से हमें मतलब मोटिवेट हम होते हैं और अच्छा से अच्छा वीडियो बनाने का प्रयत्न करते हैं। तो गाइस हम इतिहास के 500 क्वेश्चंस आपको बताएंगे, जिनमें से आप सारे जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हैं उनको आप क्रैक कर ले जाएंगे, मतलब उनको आप पास कर ले जाएंगे, क्रैक कर ले जाएंगे। नेक्स्ट क्या है कि दिल्ली सुल्तान के क्या दिया है, दिल्ली सुल्तान मतलब दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? नसरुद्दीन का नाम है, नासिरुद्दीन का नाम है, नसरुद्दीन नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कि दिल्ली सल्तनत का उत्तराधिकारक कौन था? तो इल्तुतमिश था। कौन था दिल्ली सल्तनत का उत्तराधिकारक कौन था? इल्तुतमिश था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा चंगेज क्या नाम है, चंगेज खान के जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसने शासनकाल मतलब किसने के शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया? इल्तुतमिश ने किया था। इल्तुतमिश ने आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस कि प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नौरोजो का परिवर्तन किसने किया, मतलब उसको किसने लाया? तो बलबन ने लाया था। कौन लाया था? बलबन ने। परिवर्तन मतलब परिवर्तन किसने किया था? बलबन ने परिवर्तन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है गाइस कि रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो अल्तम मतलब इल्तुतमिश की बेटी थी। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश की बेटी थी। नेक्स्ट कहा कि वे दो वंशज कौन थे, मतलब वे दो राजा कौन थे, वे दो वंशज कौन थे जिन्होंने खिलजी शासकों से तत्काल पहले और बाद में शासक किया था? सैयद तथा लोधी वंश। कौन थे? सैयद तथा लोधी वंश थे जिन्होंने खिलजी शासकों को तत्काल पहले बाद में शासक किया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा गाइस कि स्वयं को दूसरा सिकंदर कहने वाला सुल्तान कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। कौन था? अलाउद्दीन खिलजी स्वयं को दूसरा सिकंदर कहने वाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा? अगला क्वेश्चन कि दक्षिण विजय पर दक्षिण विजय करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी ने किसे सौंपा था? तो मलिक कफूर को। किसने? मलिक कफूर को किसने सौंपा था? अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण विजय करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी मतलब मलिक कफूर पर अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक कफूर पर सौंपा था, एक जिम्मेदारी दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करना भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इस क्वेश्चन में बने रहिए और क्वेश्चन मज़ेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया गया था? तो अलाउद्दीन खिलजी था जिन्होंने खलीफा का जिन्होंने खलीफा का अधिकार मानने से इनकार कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कि वर्तमान में दौलताबाद जहां मुहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी को स्थानांतरित किया था किसके समीप स्थित है? तो औरंगाबाद में स्थित है। राइट आंसर औरंगाबाद लगा कर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा गाइस? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस? मनियरों का राजकुमार किसे कहा जाता है? मोहम्मद बिन तुगलक को मनियरों का राजकुमार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कि लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो बहलोल लोधी था। लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी था। ये तो जरूर याद रहेगा गाइस आपको कि बहल लोधी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोधी था। तो दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? लोधी वंश था। कौन था? दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? लोधी वंश था। सूफी परंपरा के पीर में क्या आशय है? सूफी परंपरा के पीर से क्या आशय है? सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है? आप इसे मतलब सूफियों का गुरु, सूफी परंपरा में पीर से यह आशय है कि सूफी सूफियों का गुरु, ठीक है। आप राइट आंसर सूफियों का गुरु लगा कर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा कि सूफी आदेशों को किस नाम से जाना जाता था? सिलसिला। सिलसिला। सूफी आदेशों को किस नाम से जाना था, जाता था? सिलसिला नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। क्या गाइस हमारा कि भक्ति प्रचारक शंकर देव ने किस भक्ति प्रचारक शंकर देव ने किस प्रादेशिक भाषाओं का उपयोग करके उसे लोकप्रिय बनाया था? किसे उसे लोकप्रिय बनाया था? तो असमिया को। किसने बनाया था लोकप्रिय? असमिया को।
असमिया भाषा का प्रयोग करके लोकप्रिय बनाया था। इसमें इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या दिया है, one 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 twenty one में क्या दिया है कि एनालेक्टस पवित्र ग्रंथ है, तो कन्फ्यूजवाद का मतलब कन्फ्यूजवाद मतलब कन्फ्यूजियन धर्म का है कि कौन से धर्म का है, कन्फ्यूजियन, कन्फ्यूशियन धर्म का क्या है, एनालेक्टस पवित्र ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विजयनगर राज्य की स्थापना की थी संगम वंश ने की थी। विजयनगर स्थापना किसने की थी, संगम वंश ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा, गोवा के महत्वपूर्ण किले को बहमनियों ने छीने छीनों वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? हरिहर द्वितीय था, तो हरिहर द्वितीय था। क्या दिया है गाइस कि गोवा के महत्वपूर्ण किले को बहमनियों ने क्या दिया है, बहमनियों ने, कौन, बहमनियों से छीनों वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? हरिहर द्वितीय था, हरिहर द्वितीय। कृष्णदेव राय किस शासन राजवंश के शासक थे? तो विजयनगर के कौन शासक थे, राजवंश थे, राजवंश शासक थे, कौन थे, विजयनगर के। कृष्णदेव राय मतलब विजयनगर के राजवंश शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलुगु कृति अमुक्त माल्यद का लेखक कौन था? कृष्णदेव राय था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हम्पी के स्मारकों के समूह का निर्माण किसने कराया था, मतलब किसने किया था? पंद्रह मतलब पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में किया गया था, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट क्या कि मरमर विधि से गोल गुंबद का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? तो मुहम्मद बिन तुगलक के शासक काल में गोल गुम्बद का निर्माण किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, गोल गुम्बद कहाँ स्थित है? तो बीजापुर में। कहाँ पर स्थित है गोल गुम्बद? बीजापुर में गोल गुम्बद स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? तो राणा कुंभा ने चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? तो 1526 ईस्वी में बाबर ने प्रथम बार भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पानीपत की प्रथम लड़ाई किन दो सेनाओं के बीच लड़ी गई थी? तो बाबर तथा लोधी समाज के लोधी समाज के मतलब बीच लड़ी गई थी। कि कौन सी लड़ाई? पानीपत की प्रथम लड़ाई बाबर और लोधी समाज के बीच लड़ी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा, लास्ट क्वेश्चन हमारा, देखिए लास्ट क्वेश्चन चल रहा है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, दिल्ली में मुगल साम्राज्य की नींव किसके लड़ाई मतलब किसके बीच हुआ था? तो पानीपत की पहली लड़ाई। दिल्ली में क्या दिया है, दिल्ली में मुगल समाज की नींव किस लड़ाई के परिणाम स्वरूप पड़ी थी? तो पानीपत की द्वितीय लड़ाई जो थी उसी के परिणाम स्वरूप मतलब उसी के देखते हुए देखते हुए पानीपत की लड़ाई मतलब दिल्ली में मुगल समाज की नींव पड़ी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कि भारत में सबसे पहले तोपखाने का प्रयोग किसने किया था? तो बाबर ने सबसे पहले तोपखानों का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। क्या दिया है लास्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? आगरा में बाबर की मृत्यु हुई थी। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिएगा। और जिन स्टूडेंट्स जिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनको ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर पहुंचना चाहिए। आप सबके लिए इतिहास के एंशिएंट एंड मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चंस को जानना बहुत ज़रूरी है। यदि आप इनको मतलब 500 क्वेश्चंस को देख लेते हैं रोज़ डेली, अगर आप हमारे वीडियो को देखते हैं तो आप आसानी से एग्जाम को क्रैक कर ले जाएंगे। 500 क्वेश्चंस बहुत मायने रखता है, ठीक है। 500 क्वेश्चंस, 500 से ज़्यादा रहेंगे, 500 से कम क्वेश्चंस नहीं कराएंगे हम, जिसमें आपका काम हो जाए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए टॉपिक, मतलब एक नए क्वेश्चन। 134 नंबर, इतना ध्यान रखिए कि हमने 134 नंबर क्वेश्चन तक कराया है, ठीक है। चलिए बाय बाय।